शोजे मैं आपके लिए गर्मा गरम खाना ड्राइंग रूम में लेकर आती बेगम दो खुजूरे ही ले आती साथ खालेता खाने के बाद शायद अल्ला शिफा दे देता कौन सी खुजूरे वही ही जो मेरा दोसर भी नहीं देख गया था कौन सी खुजूरे ही आठ दस खुजूरे थी बूटा आया हुआ था उसने पड़ी देखी और मिलक शेक बना कर पी लिया क्या हुआ आपको पेगम छोटी सी बात ने आइना दिखा दिया मुझे कि मैं अभी आता हूँ कहां जा रहे है काना छोड़कर आकर बताता हूँ असलाम लेकूम वालेकूमस्सलाम कहा रही है थी खुपूर साब इतनी अमर्जंसी में प्लाट पर पुलाया नदीम ये मेरा प्लाट देख रहे हो जिस पर अगर बिल्डिन धड़ी करना ही हो तो कितनी देर हमें काम शुरू कर सुदे है ओ गफूर साब आपको तो पता है अपना काम है जद्धी पुष्टी खेकेदारी है दो गंडे में शुरू हो जाएगा ठीक है तो पर ठीक है नदीम मैं यहां एक खुबसूरत मस्यद बिनाना चाहता हूँ माशाल'llah माशाल'llah दो गंटे में यहां काम शुरू करो मैं मुघरब से पहले यहां ख़डाही देखना चाहता है गफूर साथ तो ऐसे काम करो वारे हैं जैसे ने पता हो कि मैंने मगरिब के बारम मर चाना है यह इतनी जल्दी अभी तो नक्षा भी बनना है नदीन, जिन्दगी और मौत तो खुदा ले आपने, मैं वैसे बिमार शुदार नहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि अपने हाथ से बनाएवी मस्जद में एक नमाज अदा करके जाओ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि बहुत जल्द यहां एक मस्जद तामेर हो, अच्छा, अब ठीक है, यह लो, यह तीस लाख रुपने के चेक है, ठीक है जी, जी सखलास और शोक से आप काम करवा रहे हैं ना, इन्शालला दो घंटों में ही शुरू हो जाएगा मैं गाड़ी में रठा हूँ, अपनी लेपर बलाओ और फॉरण काम शुरू कर दो, ठीक है, ठीक है कहां चले गए थे आप, बेगम, आपके छोटे सी बात में मेरी आँख्या खोल दी, मैं पागल, आपके आशो अराम जूड़ता रहा, और अपने लिए रहाश और अराम का इंतिजाम ना कर सका क्या मतलब, मैं अपने असली घर और असली रहाश का इंतिजाम करने किया था, क्या कह रहे हैं आप गफूर साथ, मैं आप स्कून से मर सकता हूँ, अब मेरी लूग को बहुत स्कून मिलेगा, आप लोगों न तो मेरे लिए चार खुजूर के दाने चोड़ना गुआर नही तुम अपने भाई के साथ मिलकर नही कार की फिकर में हो, और बेटा, बेटा दोस्तों के साथ मिलकर आयाशियों में मसरूफ है, मेरे मरने के बाद, आप लोगों न मुझे क्या बेजना है, जो मेरे लिए खुजूर के चार दाने न रख सके, इसलिए, इसलिए मैंने अपन मेरे दौाओं का मोहताज नहीं रहूंगा बेगम, मैं, मैं पैसे के पीछे पागल था, और अपनी आखरत भूल चुका था, अब मेरी रूख को चैन मिल गया है, अब मेरी रूख को ठंटक मिल गयी है, ऐ इमान वालो, ये दुनिया फानी है, अमीर, गरीब, बड़ी गाड कामपनियों मेरी फार क्रोडों के मालिक, प्रेज पर्देज में पैसे, और अपणों की खातर खाख चानने वाले, बड़े बिसनसमें, कामपनियों के मालिक, सिर्फ एक लिब्रभे केलिए अपने के गिरबान में जांकर देखे, क्या आपने अपनी आकरत, और असर कर लिया है ये जिन्दगी बहुत छोपीजी है देखते देखते रियत की मानद हाथ से पिसलती जा रही है चंद सांसें फिर सामने दो कज खबर मैंने तो मैंने तो मस्जद तामीर करके अपनी रू को स्कून दे दिया है अब मैं स्कून से मरसता हूँ आप सब हमारी वीडिय किया ही सही इंसानियत और अल्लह की रा में खर्च करते जाओ किसी गरीब का सहारा बनकर किसी गरीब बेटी की शादी कर रहा कर किसी भेवा के सर पर हाथ रखकर अपनी हैसित के मताबक अपनी आखरत सवार लो खुदा की कसम एक हवा का ज्छोंका आएगा और ये दुनिया कि सारी आशो अराम छूड जाएगा और मौत की अगोश में जास होएंगे अपनी दॉलत बन मानना करें इंसान तेरी सारी दॉलत की उकात सफैद कफन और दोगा जमीन है तो आया हमारी वीडियो देखकर किसी का दिल बदल जाए झाल सक्षब का जए खूट